Hello everyone, welcome to my channel. तो मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी मखाने का uttapam. तो चलिए हम इसको बनाने के लिए लेंगे। एक कप मखाना मैंने लिया है और उसी कप से एक कप सूजी है और फिर एक कप पोहा है, जो हम चूड़ा भी बोलते हैं, उसको ले लेंगे। और फिर उसी कप से हम एक कप दही लेंगे। ये बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं है, इसको ही हम लेंगे, बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं लेना है। उसके बाद उसी कप से हम एक कप पानी डाल देंगे। अगर पानी की ज़रूरत और लगेगी तो बाद में हम इसको और डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद इसको पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट तक इसको ढक कर रख देंगे कि जो हमारे मखाने हैं ना और ये पोहा है अच्छे से फूल जाए। उसके बाद हम इसका एक बैटर बनाएंगे, पीस लेंगे इसको। और लीजिए हम चार से पाँच मिनट इसको ढक देते हैं और इसको हम दो हरी मिर्च डालकर इस तरह का बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर जो है गाढ़ा ही होना चाहिए, पतला नहीं होना चाहिए। और इसके लिए मैंने कुछ सब्जियों को भी काट कर लिया हुआ, जिसमें प्याज है, टमाटर, ये शिमला मिर्च, गाजर और ये पनीर है और धनिया पत्ता कटा हुआ ले लेंगे। और आप चाहे तो जो भी आपके बच्चे सब्जी खाते होंगे ना पसंद से, वो आप काट कर ले सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच का आधा चम्मच इनो है, इसको डाल देंगे और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और सबको अच्छे से मिक्स कर देना है इसको। और फिर हम एक पैन को गरम करने के लिए रख देंगे और हम उसमें आधे छोटे चम्मच तेल डाल देंगे। और जो हमने बैटर तैयार किया है ना, उसको हम डाल देंगे। बैटर पतला नहीं होना चाहिए, बस जैसा दिख रहा है ना आपको वीडियो में, बिल्कुल उतना ही गाढ़ा होना चाहिए बैटर। अब दोनों तरफ से मैंने बैटर को पैन में डाल दिया है और इतना बढ़िया ये टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है ना कि आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन में या आप ऐसे भी बनाकर बच्चों को या आप खुद भी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। तो आप इसको ज़रूर बनाकर खाएं। और सारी जो वेजिटेबल हमने कट करके रखी हुई थी उसको हम ऊपर से एक एक करके फैला देंगे। आप चाहे तो सारे सब्जियों को मिक्स करके भी एक साथ ऊपर से डाल सकते हैं और इसको ऊपर से फैला देना है और इसको ढक्कन से दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकाना है, ऐसे खुले में नहीं पकाना है। तो इसको ढक देंगे हम दो से तीन मिनट के लिए। और देखिए हमने पनीर के टुकड़े भी डाल दिए हैं ऊपर से। सब कुछ इसी तरह से डाल देना है। और फ्लेम जो है ना, लो टू मीडियम फ्लेम पर रखें इसको, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो क्या होगा ना कि एक तरफ अच्छे से पक जाएगा और अंदर से वो थोड़ा कच्चा कच्चा रह जाता है। तो इसको हम ढक देंगे और ढक के इसको दो से तीन मिनट के लिए, बस दो से तीन मिनट के लिए ही ढकना है। और देखिए ऊपर का हिस्सा जो है ना थोड़ा सूखा सूखा आपको दिखेगा, बस उतने ही पे इसको इस तरह से पलट लेंगे। और देखिए कितना बढ़िया सुनहला कलर का, गोल्डन कलर का ये बन गया है। अब हम दोनों तरफ से इसको पलट कर अच्छे से सेक लेंगे।
आप सेकेंगे ना तो ही पता चल जाएगा कि ये आपका थोड़ा सूखा सूखा टाइप दिखेगा, तैयार हो जाएगा, सिक जाएगा अच्छे से दोनों तरफ़ से। और इसको हम फिर से एक दो मिनट के लिए ढक देंगे। और चलिए जो हमारा uttapam है ना, ये बिल्कुल बनकर अब रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और बिल्कुल फिर इसी तरह से बाकी का जो बैटर है इसको हम बना लेंगे। और देखिए कितना बढ़िया ये कलर आया है इसका, बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनकर तैयार होता है ये नाश्ता। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं दूसरी तरफ़ से भी। और देखिए मैंने इस सारी सब्जियों को ना एक साथ मिक्स करके भी डाला हुआ है कि इसको भी हम फैला लेंगे इस तरह से। और सेम प्रोसेस इसको भी ढककर उसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको हम पका लेंगे। साथ साथ आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर करें मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। ज़रूर कमेंट में आप इसको बताएँ। और देखिए इसको भी हम दोनों तरफ़ से अच्छे से पका लेंगे और बहुत ही कम समय में बन जाने वाला नाश्ता है और हेल्दी भी है। तो आप अपने बच्चों को ज़रूर बनाकर इसको खिलाएँ और ज़रूर कमेंट करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है।